कभी कभी मेरे दिल में सवाल आता है कि अगर द्रिश्यम और रत्सानन जैसी मूवीज नहीं होती ना तो बाकी सारी हलकी फुलकी मिश्टी सस्पेंस थीलर वेब सीरीज या मूवीज सारी ब्लोकबस्टर होती तो मैं बात कर रहा हूँ द्रिश्यम मूवी की अगर आपने अजय देवगन किया मोहनलाल की द्रिश्यम मूवी देखी होगी ना तो आपको उसके बाद कोई भी मूवी अच्छी नहीं लगी होगी मैं बात कर रहा हूँ दिश्यम मूवी के ही डारेक्टर जी तू जोसेफ की जहाँ पर उनकी एक और नई मूवी हिंदी में रिलीज हुई है जिसका नाम है नेरू और इसके अंदर एक्टर भी हमें अपने मोहन लाली देखने को मिले जिनों दिश्यम के अंदर सबको पागल क अगर रंग डिया था इसी कारण से हमारे बोली हूद में भी थे देवान का रीमेक बना था देखो भाई मूवी के अंदर हमें पता था कि मडर किसने क्या है और मडर किसका हुआ है लेकिन जो अपन को ड्रामा देखने को मिलता है ना भाई वह आस तक आपने किसी भी मूव वे में पेश करते हैं आपके साथ क्या आप के दोगे कि यार आपने थो में दिरिश्चम मुवी की याद दिला दी अब इस्टोरी तो देखो सिंपल सी जहां पर एक लड़की अकली रहती है और उसका रेप हो जाता है लेगिन अब उसके बाद वो केस कोट के अंदर जाता है महां पर किसे क्या होता है कोट रूम ड्रामा चलता है वह आपको देखने में मज़ा आ जाएगा अब बात करें परफोर्मेंस की तो भाई मोहनलाल भाई मैं क्या बोलू आप मोहनलाल को किसे भी मुवी के अंदर देख लो किसी भी रोल में देख लो वह आपको कभी कि यह मुवी के अंदर कुछ कमाल कर देंगे लेकिन यार वह जो एक्सप्रेशन देते जो फील कराते अपने को भाई गौड लेवल मतलब मान गए उनको किसी भी रोल के अंदर वह फिड़ बेट जाएगा क्योंकि यह मुवी आपको वह पेश करेगी कि आपको इस मुवी नहीं देना चाहूंगा अब इस मुवी का बजट था बारा करो रुपे और इस मुवी ने कमाये ते 84 करो रुपे वर्ल्ड बाइट मार्केट में जो काफी अच्छी बात है देखो मुवी काफी अच्छी जो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए अगर आप यह मु